एक धार्मिक आध्यात्मिक किताब में लिखा था कि पठनशील समाज होना चाहिए। जो समाज पढ़ता है, लिखता है, वो अपने समाज को अच्छी सीख भी प्रदान करता है और अच्छी सीख सीखता है। तो आज मैं एक किताब लेकर के आपके सामने आया हूँ। बांदा की लेखिका हैं छाया सिंह, जिन्होंने लिखी है सांझी छत। कहानी संग्रह है और बहुत ही शानदार कहानी संग्रह है। जब मैंने पहली ही कहानी पढ़ी इसकी तो मेरी आंखों में आंसू आ गए। तो ऐसी कहानियां बहुत कम पढ़ने के लिए मिलती हैं, जिसकी नायिकाएं महिलाएं हों, जिसमें आदमी को एक सकारात्मक माहौल मिले और एक अच्छा प्रेरक संदेश मिले। क्योंकि ये दौर ऐसा आ गया है कि लोग शॉर्ट के ज़माने में आ गए हैं, लोग दो लाइन पढ़ लेना चाहते हैं और निकल जाना चाहते हैं। सोशल मीडिया के दौर में रील का समय आ गया है, लेकिन अगर किताबें आपने नहीं पढ़ी तो ज़िंदगी आपकी बेकार हो जाती है। इसलिए मेरा अपना एक प्रयास है कि किताबों से आपका परिचय कराऊं और एक ऐसी छोटी-छोटी कहानियों के बारे में बताऊं और उन किताबों को आप पढ़ें, समाज के लोग सीखें, ताकि आने वाली पीढ़ियां जो हमारी हैं वो विचार से समृद्ध रहें, वो सीखे, समझे कि अपने समाज को कैसे आगे लेकर के चलना है। और कहानियां हमेशा आप ही के बीच की होती हैं, हमारे बीच की होती हैं। हो सकता है कि इस किताब की कोई एक कहानी आप पढ़ें और वो आपकी ज़िंदगी की कहानी हो। जैसे सांझी छत की इस कहानी, कुछ कहानी के बारे में आपको बताऊं तो सुनहरी भोर, सुनहरी भोर एक ऐसी महिला की कहानी है जो घरेलू महिला थी और एक ऐसी महिला जिसने विवाह नहीं किया था। तो जब आप इस कहानी को पढ़ेंगे, तमाम महिलाएं पढ़ेंगी, तो वो बहुत बहुत ज़्यादा उस कहानी से अपने आप का जुड़ाव महसूस करेंगी। बाद में सौदा, एक ऐसा सौदा, सौदा शब्द आते ही बड़े नकारात्मक संदेश जाता है कि सौदा हो गया, लेकिन जब इस सौदे की कहानी को आप पढ़ेंगे तो कहेंगे वास्तव में क्या समाज में एक ऐसे, एक ऐसा सौदा भी हो सकता है। और साथ ही सांझी छत, जिसके नाम पर ये पूरी अपनी एक किताब है, तो छाया सिंह का एक ऐसा प्रयास है, ऐसे करके इसमें बहुत सारी कहानियां हैं। तेईस कहानियों का ये संग्रह है और दिन के चौबीस घंटे में बहुत बार हमारे मन में बहुत कुछ आता है, मन की उथल पुथल, बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो सवाल आपके मन में होते हैं, ऐसे सवालों का जवाब देती हुई ये किताब है जो आपकी ज़िंदगी के बहुत सारे अनसुलझे सवालों के जवाब दे सकती है। कि मध्यवर्गीय जीवन मूल्यों और स्त्री के जीवन संघर्षों से उपजी कहानियाँ। आखिर कौन सी ऐसी स्त्री होगी जिसके जीवन में संघर्ष नहीं होगा, और कौन कौन सी ऐसी नारी होगी जो एक कहानी नहीं होगी। क्योंकि छाया सिंह लेखिका खुद एक कहानी है। वो हमसे एक साक्षात्कार में कहती हैं कि मैंने अड़तालीस साल की उम्र में कहानी लिखने की शुरुआत की। कहते हैं हमारे अंदर बहुत कुछ ऐसा रहता है जिसे हम जीवन में व्यक्त नहीं कर पाते हैं, अव्यक्त रह, रह जाता है। तो शुरुआत आप किसी भी उम्र से कर सकते हैं। तो ये कहानी संग्रह आपके पढ़ने योग्य कहानी संग्रह है और इसे आप अमेजन से खरीद सकते हैं और ख़ुद लेखिका से संपर्क करके खरीद सकते हैं। और हम।